आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत कार्यक्रम जिले की चिट्ठी में आज आप सुनेंगे छिंदवाड़ा जिले की चिट्ठी। आलेख राकेश प्रजापति, वाचन स्वर राना शाहिद। सतपुड़ा की सुरम्य वादियों में बसे छिंदवाड़ा जिले का मौसम इन दिनों बड़ा खुशगवार है। बारिश का मौसम खत्म होने के साथ ही जिले भर में गुलाबी ठंड ने दस्तक दे दी है। शाम होते ही ठंड का एहसास होने लगता है। वहीं दूसरी ओर सुबह ठंड के एहसास से बचने के लिए लोग गुनगुनी धूप का मजा ले रहे हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन को कल राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया। इस अवसर पर जिला कलेक्टर के निर्देश पर जिले के सभी शासकीय कार्यालयों में सभी अधिकारियों व कर्मचारियों को राष्ट्रीय एकता दिवस की प्रतिज्ञा दिलाई गई। विधानसभा चुनाव की सरगर्मी छिंदवाड़ा जिले में भी बढ़ गई है। नामांकन प्रक्रिया और नामांकन पत्रों की जांच पूरी हो चुकी है। जिले में सबसे ज्यादा 25 प्रत्याशी छिंदवाड़ा सीट और सबसे कम 10 प्रत्याशियों ने अमरवाड़ा विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल किए हैं। परासिया में 14, पांढुर्णा से 15, चौरई से 16, सौसर से 18 और जुन्नारदेव से 14 प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किए हैं। जिले भर में विधानसभा निर्वाचन से संबंधित कार्यक्रम तेज हो गए हैं, जिसमें प्रशासनिक अधिकारी कर्मचारियों के प्रशिक्षण से लेकर चुनावी छोटी बड़ी हर तैयारी जिम्मेदारी का एहसास जाग रहा है। मतदाताओं को अधिक से अधिक मतदान करने के लिए जिले भर में जन जागरूक कार्यक्रम चल रहे हैं, जिसमें दीवार लेखन, विज्ञापन, साइकिल रैली, नुक्कड़ नाटक, मेहंदी एवं रंगोली प्रतियोगिताएं, लोकगीत और पैरोडियों के माध्यम से जागरूक किया जा रहा है। जिले की सातों विधानसभा क्षेत्र में चुनावी हलचल दिखाई और सुनाई पड़ रही है। सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस ने जिले भर की सीमाओं पर चेक पॉइंटों पर सघन चेकिंग के दौरान पिछले एक पखवाड़े में लगभग 29 लाख रुपए नकद जब्त किए हैं। वहीं आबकारी महकमे ने छापामार कार्रवाई कर हजारों क्विंटल लाहन विनिष्टीकरण की कार्रवाई कर कच्ची शराब बनाने वालों को सलाखों के पीछे पहुंचाया है। पिछले दिनों छिंदवाड़ा संभाग स्तरीय महाविद्यालयीन महिला कबड्डी चैंपियनशिप का आयोजन राजमाता सिंधिया शासकीय स्नातकोत्तर कन्या महाविद्यालय में किया गया, जिसमें राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय छिंदवाड़ा के अंतर्गत आने वाले जिले बैतूल, बालाघाट, सिवनी व छिंदवाड़ा की टीम ने शामिल होकर अपने खेल प्रतिभा का प्रदर्शन किया। संभागीय महिला कबड्डी चैंपियनशिप के फाइनल में छिंदवाड़ा व सिवनी की भिड़ंत हुई, जिससे पहले छिंदवाड़ा की खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए अड़तालीस तीस के अंतर से सिवनी को पराजित किया। पिछले दिनों राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत जिला अस्पताल के मन कक्ष की टीम ने जिला जेल में एक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया। नोडल अधिकारी doctor MP Yadav, doctor Poonam Thakur और नर्सिंग ऑफिसर्स रूपाली यादव द्वारा कैदियों की स्क्रीनिंग की गई। पिछले दिनों कृषि उपज मंडी में इस सीजन में अब तक की सबसे ज्यादा मक्का की आवक दर्ज हुई। कृषि उपज मंडी में कुल तैंतीस हजार नौ सौ तेईस क्विंटल आवक दर्ज की गई। इसमें से मक्का की आवक सत्ताईस हजार सात सौ तीस क्विंटल रही।
मक्का की आवक के साथ ही कृषि उपज मंडी में रौनक रही। वहीं दाम भी स्थिर रहने के साथ किसानों को भी राहत रही। पिछले दिनों महर्षि वाल्मीकि जी का प्रकाश पर्व भक्ति भाव व हर्षोल्लास से मनाया गया। इस अवसर पर वाल्मीकि समाज एवं वाल्मीकि समाज व्यास द्वारा विविध कार्यक्रम आयोजित किए गए। इसी क्रम में शनिवार को भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। शोभा यात्रा वाल्मीकि गुरुद्वारे से प्रारंभ होकर पावर हाउस, छोटी बाजार, मेन रोड, फव्वारा चौक, पोस्ट ऑफिस, बुधवारी बाजार, छापाखाना होते हुए वाल्मीकि गुरुद्वारा पहुंची। यहां पर कीर्तन महाआरती का आयोजन किया गया। इसके पश्चात आयोजित हुए महाप्रसाद भंडारे में बड़ी संख्या में भक्तों ने प्रसाद ग्रहण किया। चुनाव आयोग के नए प्रयोग के तहत इस बार दिव्यांग और बुजुर्ग मतदाताओं को घर बैठे मतदान की सुविधा प्रदान की गई है, लेकिन जिले भर से मात्र 2207 लोगों ने घर बैठे मतदान का अधिकार मांगा है। जिला पंचायत सीईओ ने बताया कि जनपद पंचायत मोहखेड़ की आम पंचायत बदनूर में अर्जुन देव के पास विधायक निधि, सांसद निधि व अन्य निधि का भूमि पूजन पत्थर लगा होने और इस पत्थर पर जनप्रतिनिधियों के नाम आज दिनांक तक प्रदर्शित हो रहे हैं, जिसमें आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन पाए जाने और प्रथम दृष्टया अपने कर्तव्यों के प्रति घोर लापरवाही बरतने का दोषी मानकर ग्राम पंचायत सचिव जगदीश सहारे को निलंबित कर दिया गया है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।